स्वागत है आप सभी लोगों का एडिलेड के इस स्टेडियम में। इंग्लैंड Canada vs Australia का मैच होने जा रहा है। Cricket Champion season 1 का ये दूसरा मैच है ग्रुप बी का। अगर टॉस जीतते हैं तो हम करेंगे पहले बॉलिंग। और यहाँ पे टॉस होते हुए देखते हैं किसके पक्ष में ये टॉस गिरता है। और यहाँ पर टॉस का निर्णय, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया जीत कर पहले बॉलिंग करने की कोशिश। चलिए, लेकिन हमारे लिए ये थोड़ा सा ये दिक्कत वाली बात है। और यहाँ पे हम खेलेंगे और कनाडा की तरफ से खेल रहे हैं आज। तो रन चाहेंगे कि बड़ा पिच है तो रन भी कुछ आए अच्छा तरीके से। पहला बॉल करना ऑस्ट्रेलिया के लिए, और यहाँ पे पहली बॉल शायद विकेट नहीं, चौका हाथ से छूटा है। और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर से हाथ से छूटा है और यहाँ पे चौका मिलते हुए कनाडा को पहली बॉल पे। दूसरी बॉल पे हम देखते हैं क्या होने वाला है कनाडा के लिए। और यहाँ पे दूसरी बॉल आते हुए, और यहाँ पे दूसरी बॉल पे क्या मिलेगा, चलिए हम डबल चुराएंगे यहाँ पे कनाडा के लिए। और दूसरी बॉल छः रन अभी तक आती हुई कनाडा के लिए। तीसरी बॉल, और ये अभी तक अच्छी स्कोर है, हम चाहेंगे कि तीस चालीस प्लस में रहे तभी हम जीत सकते हैं। और यहाँ पर तीसरी बॉल चौका, बहुत खूबसूरत की खूबसूरत तरीका से खेल रहे हैं कनाडा के प्लेयर, जो बहुत ही अच्छा तरीका से हो रहा है। और यहाँ पे अभी तक अच्छी स्कोर है कनाडा के लिए। और तो ये हमको मुझे बहुत अच्छा शॉट लगा, लेकिन अभी तक सिक्स नहीं लगा है, लेकिन बहुत ही आगे बढ़कर मारे हैं ये कनाडा का प्लेयर्स और कनाडा को रन चार दिलाते हुए। अब बात करें, अभी तक दस रन हो चुका है। प्लेयर में भाई चेंजेस कर दिया गया है, तो यहाँ पर देखते हैं। और यहाँ पे छक्का, हो कमाल का ये छक्का, क्या बात है। ये हमारे कनाडा के लिए पहली सिक्स आते हुए। और यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत तरीका से खेला गया है कनाडा का प्लेयर। ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर कभी तक विकेट नहीं दिया और हम विकेट देने की भी कोशिश नहीं करेंगे और कनाडा को यहाँ पर जिताने की भी पूरी प्रयास करेंगे। और यहाँ पे सिक्स बहुत ही खूबसूरत तरीका से सिक्स ये है। यहाँ पे प्लान बनाते हुए कि क्या करें हम लोग कि ये बॉलर, ये बैट्समैन आउट हो जाए। और यहाँ पे चलिए हम देखते हैं, और यहाँ पे बिल्कुल चार रन फिर दिलाते हुए कनाडा के बीस रन अभी तक पाँच गेंदे में आ चुका है। और यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत तरीका से अभी तक कनाडा बैटिंग करते हुए अभी तक बीस रन आते हुए कनाडा के पक्ष में, ऑस्ट्रेलिया कभी तक कोई विकेट नहीं देता। ये बहुत ही आगे बढ़ते हुए ये शॉट कमाल की है, ये शॉट।
फिर से प्लान बनाते हुए और यहाँ पे ओवर दी लास्ट गेंद हम चाहेंगे कि इस पर छक्का आ जाए तो कमाल की हो जाएगी। और विकेट विकेट यहाँ पे बिल्कुल अफसोस, यहाँ पे कनाडा का प्लेयर पहले विकेट जाते हुए कनाडा की तरफ से। और कल, कल मैच होने वाला है अफगान वर्सेज इंग्लैंड, जो अच्छी टीम है। और देखना कि कल कौन सी टीम जीतेगी। ग्रुप ए से वो मैच होने वाली है। कल हम बनेंगे अफगान। और यहाँ पर अभी तक तो बीस रन और यहाँ पर लेग स्पिनर को बॉलिंग थमाया गया है। और यहाँ पर हम चाहेंगे कि हमारी अच्छी बैटिंग हो, हम कनाडा को जिताएं आज। कल इंडिया की तरफ से खेले थे। और यहाँ पे पहली बॉल चौका के लिए बिल्कुल मिलेगा चार रन यहाँ पे कनाडा को। बहुत ही अच्छी तरह से अभी तक कनाडा की बैटिंग। हम इस ओवर में चाहेंगे कि चालीस तक चले जाए, हम एक रख लक्ष्य रख दें चालीस तक। यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत तरीका से कनाडा का प्लेयर खेलते हुए बहुत ही मज़ा आ रहा है। और ये बहुत बड़ी पिच है लेकिन चार मिल रहा है, ये बहुत ही खुशी की बात है। और यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से खेलते हुए कनाडा के प्लेयर। और यहाँ पे दूसरी गेंद और यहाँ पे हम कुछ ज़्यादा ही अर्ली कर दिए। और यहाँ पर अगर कम से कम इस ओवर में हमें, और यहाँ पे शायद कैच आउट का चांस नहीं, कैच आउट नहीं, डबल लेंगे ज़रूर, क्योंकि हमें रन की बहुत ज़रूरत है। कल इतने ही पे हम तेईस पर थे और यहाँ पे नेपाल कल मैच जीत लिया था। चाह रहे हैं कि इसमें छक्का एक आ जाए। और यहाँ पे चौका, छक्का तो नहीं आएगा लेकिन चौका आते हुए कनाडा के लिए अभी तक चार गेंदे तीस रन, यानी अभी तक बहुत ही अच्छा रन रेट है अगर हम जीतेंगे तो। और अगर यहाँ से कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में से जो जीतेगा वो दो पॉइंट लेकर जाएगा आगे अपनी टीम को स्ट्रांग बनाते हुए। क्वार्टर Final के लिए आठ ही टीम चूज किए जाएंगे। यहाँ पर फील्डर को चारों तरफ छितरा गया दिया गया है ऑस्ट्रेलिया के तरफ से। और यहाँ पर फिर से ट्रिपल लेने की कोशिश जरूर करेंगे और ट्रिपल प्राप्त भी करेंगे कनाडा के प्लेयर। अभी तक तैंतीस रन आते हुए कनाडा के लिए, चाहते तो चार रन भी ले सकते थे। और ओवर दी लास्ट इसमें हम चाहेंगे कि कुछ डू या डाई सिचुएशन है। और यहाँ पर सिक्स लगते हुए कनाडा के प्लेयर के लिए और सीधे सिक्सटी नाइन पे पहुंच चुकी है कनाडा। पहली पारी बहुत ही खूबसूरत तरीका से देखिए खेले कनाडा का ये प्लेयर। और ये सिक्स मुझे बहुत ही अच्छा, थोड़ा सा पीछे हटे और आगे भी आए थे और मारे सिक्स, कमाल की है ये सिक्स, ज़बरदस्त शॉट, इसमें कोई नहीं डाउट, ये स्टेडियम के प्यार है। और यहाँ पे पहली टीम कंप्लीट होते हुए हम चलेंगे अब दूसरी सेक्शन की तरफ। और यहाँ पे बहुत तरीका से अच्छे तरीके से खेले हुए। और यहाँ पे डेविड वार्नर और एन फिंच आते हुए, और हम यहाँ पे स्पिनर से बॉलिंग कराएंगे।
कि रन नहीं जाए। यहाँ पे हम थोड़ा और यहाँ पे टाइम लगा है, थोड़ा माफ़ कीजिएगा। यहाँ पे हम पहली बॉल फेंकेंगे और यहाँ पे क्या नहीं रोक पाए कनाडा के प्लेयर। और हमें यहाँ पे डबल रन देने की कोशिश नहीं करना होगा, कनाडा को जिताना है। और यहाँ पर पहली गेंद कनाडा के लिए अच्छी निकलते हुई। अब यहाँ पे देखना है दूसरी बॉल, अगर इस ओवर में ज़्यादा रन नहीं जाए तो अच्छी बात है। यहाँ पर डिफेंस करते हुए एरन फिंच, ये अच्छी बात है। अभी तक हमारे लिए दो बॉल हो चुकी है, एक रन, क्योंकि ये प्लेयर्स अगर टिक जाएंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से। और यहाँ पर फिर से डिफेंस करते हुए फ्रिंच, एरन फिंच बहुत अच्छी तरीके से कनाडा का प्लेयर अभी तक बॉलिंग करते हुए, लेग स्पिन बॉलिंग, ए पटेल नाम है इनका। और यहाँ पर ज़बरदस्त अभी तक बॉलिंग। और यहाँ पे बिल्कुल छः रन के लिए लग गया है ऑस्ट्रेलिया के तरफ से। ये मारे एरन फिंच, कमाल की ये शॉट है एरन फिंच की तरफ से। और यहाँ पर एरन फिंच कमाल तरीका से खेलते हुए, कल ऐसे ही हम नेपाल के तरफ से लास्ट ओवर में जाकर 4.5 में सिक्स मार दिया था नेपाल, और ने वहाँ पर हम मैच हार गए थे इंडिया के लिए। लेकिन यहाँ पर आज कोशिश करने का हमें कनाडा को जिताना है और कनाडा को दो पॉइंट दिलाना है आज। और यहाँ पे पीछे हटते हुए एरन फिंच, हम पहले ही समझ गए थे पीछे हटेंगे। और यहाँ पे सिंगल लेते हुए एरन फिंच एक ओवर में। और अभी पांचवी गेंद, ये प्लेयर में बहुत ज़्यादा अगर मारते रह जाएंगे तो डेविड वार्नर इनका नाम है। और यहाँ पे सिंगल लेते हुए डेविड वार्नर। और इस ओवर में चलिए, इस ओवर में मात्र आए हैं नौ रन। हम फिर से चाहेंगे कि राइट स्पिन को भेज देते हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा, राइट फास्टर बॉलर को भेजा गया है। और यहाँ पर हम अगर यहाँ पर ज़रूर डबल होने की कोशिश होगी। और पाँच गेंदे तीस रन अब चाहिए। अभी डिफेंस करने के लिए बहुत ये कमाल की होने वाली है। और यहाँ पर एरन फिंच के पास आ गया है ओवर। और यहाँ पर अब जितना ऑस्ट्रेलिया के लिए दिक्कत हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे अब पाँच चार गेंदा बच गए हैं और उनतीस रन चाहिए। अब हम ये मैच आज जीतने वाले हैं, पहली कनाडा टीम को हम जिताते हुए। और यहाँ पे डिफेंस करते हुए डेविड वार्नर तीन गेंदा, आज कुछ कमाल डेविड वार्नर के हाथ से नहीं देखने के लिए मिला। और साथ ही साथ और यहाँ पर सिंगल चुराते हुए डेविड वार्नर और कमाल की थ्रो यहाँ पे कनाडा के बॉलर की तरफ से। और साथ ही साथ।
ज़बरदस्त अभी तक कनाडा अभी तक अपनी बना रही है। और यहाँ पे सिक्स मारते हुए एरन फिंच, यही चलिए यहाँ पे कनाडा का प्लेयर रोकते हुए, लेकिन कमाल की है ये सिक्स, कमाल ज़बरदस्त सिक्स है। तो कल ग्रुप ए से मैच है, देखना नहीं भूलिएगा। अफगान वर्सेज इंग्लैंड। कल हम सिलेक्शन की बात करें तो हम बने हैं कल अफगान। तो चलिए यहीं इसी के साथ सेलिब्रेशन के साथ कनाडा जीतते हुए पहली मैच और दो पॉइंट कनाडा के हक में आते हुए, और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया को दो पॉइंट नहीं मिलने के लिए कोई बात नहीं। और यहाँ पे man of the match Canada के प्लेयर को।